Use satin, stay bright.
Hello friends and welcome back to the channel. आ गए हम आज अपने नए वीडियो पे जो है water base satin के ऊपर, और इसको पेंट इंडस्ट्री की नज़रों के अंदर बोलते हैं satin stay bright. Dulux AkzoNobel का प्रोडक्ट है, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है मैं बोलूं Dulux AkzoNobel को आपको समझाऊं, सबको पता है बहुत ही ट्रस्टेड ब्रांड है। और Dulux AkzoNobel के आपके सारे प्रोडक्ट्स आप ज़्यादातर यूज़ कर चुके हैं। और मैं जब भी उसके लिए क्या बोलता हूं तो आप मुझे पहले ही उसके लिए बोल देते हैं कि भैया कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, मैंने तो अपनी WALLS पे ये करा लिया और वो करा लिया और मैंने Dulux AkzoNobel का प्रोडक्ट ही करवाया है। सो आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए ऐसा प्रोडक्ट जिसको आप यूज़ कर सकते हैं WALLS पे। सही सुन रहे हैं आप, WALLS पे यूज़ कर सकते हैं आप साटन को, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, कुछ नहीं। और इसको आप यूज़ कर सकते हैं wood पे एंड metal पे भी, लोहे पे भी यूज़ कर सकते हैं, लकड़ पे भी यूज़ कर सकते हैं, दीवार पे भी यूज़ कर सकते हैं। ऑल इन वन पेंट लेके आऊँ मैं आपके लिए, सस्ता, सुंदर, टिकाऊ और लॉन्ग लास्टिंग। आप इस प्रोडक्ट को किसी भी चीज़ पे यूज़ कर सकते हैं, बट वो चीज़ इंटीरियर के अंदर होनी चाहिए। इसका मतलब अंदर होना ही चाहिए वो वाली जो चीज़ जिस पे आप इसको पेंट करें, मतलब जो साटन पेंट को आप लाई करें वो अंदर होनी चाहिए, बाहर नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब पानी डायरेक्ट नहीं आना चाहिए, धूप, मिट्टी, ये चीज़ इसके ऊपर नहीं पड़नी चाहिए। दिक्कत तो साटन को किसी भी चीज़ से नहीं होती है, बट लॉन्ग लाइफ के प्रोडक्ट की लॉन्ग लाइफ के लिए मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ। इसको आप फर्नीचर पे यूज़ कर सकते हैं, बेड्स पे, सोफ़ा पे, किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। शेड रेंज आपको कलर की मिलती है 2000 से प्लस शेड्स, मतलब एक तरीके से पूरी की पूरी फैंडेक इसके अंदर कलर बना सकती है। मतलब जो पैलेट आता है कलर का, उसमें से ज़्यादातर शेड्स आप साटन के अंदर ले सकते हैं। और जानते हैं आगे हम इसके बारे में। साटन स्टे ब्राइट, इसका मतलब water base satin जो ये प्रोडक्ट आता है, ये आता है फेड प्रूफ टेक्नोलॉजी के साथ। फेड प्रूफ टेक्नोलॉजी का मतलब अगर आप इस प्रोडक्ट के अंदर कोई भी कलर बनवाते हैं, चाहे वो ऑफ वाइट हो, आइवरी हो, क्रीम हो, ब्राइट हो, डार्क हो, कोई सा भी कलर हो इसके अंदर, वो वैसे का वैसा ही रहेगा सालों साल, ना वो फेड होगा ना वो उतरेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ये नहीं है कि आपने कोई डार्क शेड पे कलर कराया, मतलब डार्क पर्पल टोन पे अगर कलर कराते हैं तो वो एक साल या आधे साल बाद या दो साल बाद आधा हो जाएगा या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ऐसी चीज़ नहीं है। बहुत ही आर एन डी के बाद ये प्रोडक्ट निकाला था कंपनी ने। थोड़ा सा लोगों को कम पता है इस प्रोडक्ट के बारे में, बट जिसको पता है और जिसने आप एक बार भी इस प्रोडक्ट को यूज़ किया तो वो बार बार इसी प्रोडक्ट को ही यूज़ करता है।
जो ये प्रोडक्ट आता है, ये प्रोडक्ट आता है पूरा का पूरा low VOC, anti bacterial, anti fungal, हर चीज़ इसके अंदर आती है, सारी प्रॉपर्टीज इसके अंदर हैं। इसकी एक मेन प्रॉपर्टी और भी आती है, ये प्रोडक्ट आता है एंटी येलोइंग। इसका मतलब अगर आपने ये प्रोडक्ट वाइट के अंदर कराया, वाइट मतलब प्योर वाइट जो कंपनी वाइट आता है, जिसको हम एग वाइट भी बोलते हैं, प्योर वाइट शेड आता है, वो पीला नहीं पड़ेगा, चाहे कितना भी टाइम हो जाए, कुछ भी हो जाए। ये उस तरीके का नहीं है कि अगर आपने वाइट कराया है थोड़े टाइम बाद पीला पड़नी चालू हो जाती है वो चीज़, वो चीज़ इसके अंदर नहीं है। एंटी येलोइंग प्रॉपर्टी इसके अंदर डली हुई है, वो इस चीज़ को पीला नहीं होने देती। ये प्रोडक्ट आता है लो ऑर्डर और लो स्मेल के साथ। इसका मतलब जैसे कई बार पेंट होता है, ENAMEL paint की बात कर रहा हूँ मैं स्पेशली, जो ENAMEL paint लोहे लक्कड़ वाला पेंट होता है वो ज़्यादातर होता है तो घर में जो बुजुर्ग हो गए या कोई लोग हो गए जिनको साइनस की प्रॉब्लम है, एस्थमा की प्रॉब्लम है, वो <coughs> बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत प्रॉब्लम होती है उनको और सच में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। मैं ये चीज़ें देख चुका हूँ। एंड इसके अंदर आता है लो ऑर्डर और लो स्मेल, जो आप इसको अलग बनाता है नॉर्मल किसी भी ENAMEL paint से, किसी भी कंपनी का हो, स्पेशली मैं Dulux या किसी ब्रांडेड कंपनी की बात नहीं कर रहा, किसी भी कंपनी का ENAMEL हो, उससे बहुत ही कम स्मेल है, बहुत ही कम ऑर्डर है, लो वीओसी है और आपकी हेल्थ के लिए अच्छा है। जो ये प्रोडक्ट आता है ये आता है क्विक ड्राइंग टेक्नोलॉजी के साथ। इसका मतलब ये जो प्रोडक्ट सूखेगा आपके किसी भी ENAMEL paint से जल्दी सूखेगा, जल्दी सूखेगा और अच्छी हार्डनेस के साथ रहेगा। नॉर्मल ENAMEL paint को सूखने में दो से तीन घंटे कम से कम लगता है। ये जो आपका प्रोडक्ट है ये सूख जाएगा कम से कम, मैं बताऊं अगर तीस से चालीस मिनट या मैक्सिमम एक घंटा, लास्ट बता रहा हूं मैक्सिमम एक घंटा भी मैं आपको। वाटर बेस्ड टेक्नोलॉजी है, मतलब वाटर पानी वाला पेंट है ये, पानी ही डलेगा इसके अंदर, 200 से 300 ग्राम पानी डलेगा पर लीटर, एक लीटर के अंदर। और कोई डार्क शेड होंगे तो उसमें थोड़ा सा पानी कम डलेगा, वाटर डाइल्यूशन उसमें कम होगी। अवेलेबल पैकिंग की बात करें तो इसकी पैकिंग अराउंड आती है एक, चार, दस और बीस की। वही स्टैंडर्ड पैकिंग है जो हर पेंट की आती है, वही पैकिंग के ऊपर ये प्रोडक्ट बना हुआ है। जो इस प्रोडक्ट की वॉशेबिलिटी है वो अनमैच्ड है किसी भी प्रोडक्ट से। पहली बात तो इसमें सारी Satin और ENAMEL paint वाली प्रॉपर्टीज हैं। ENAMEL paint का वीडियो अगर आपने पूरा देखा है तो मैंने आपको बताया था पाइप मार के आप उसको साफ कर सकते हैं। उसी तरीके की वॉशेबिलिटी लेके आया हूं मैं वाटर बेस साटन के अंदर। मैं नहीं लेके आया, मतलब मैं आपको बता रहा हूं, लेके तो कंपनी आई है, मैं तो खैर छोटा सा मुलाजिम हूं सिखाने वाला आपको। हाँ, जो इसमें स्टे, एक तो इसमें आता है स्टेन रिपेलेंट, मतलब कोई भी दाग इसके ऊपर पड़ता है तो वो पहली बात तो टिकने नहीं देता, आप उसको आराम से स्पंज और सर्फ के पानी से साफ कर सकते हैं, कोई दाग नहीं पड़ेगा, कोई धब्बा नहीं पड़ेगा, कुछ नहीं होगा।
और अब इसकी कवरेज की बात करें तो इसकी कवरेज अराउंड आती है 100 से 120 स्क्वायर फुट डबल कोट के अंदर। डबल कोट बता रहा हूं मैं, सिंगल कोट नहीं बता रहा हूं, ना मैं ट्रिपल कोट बता रहा हूं। कई बार कमेंट्स में जो प्रॉब्लम आती है वो आती है कि एक कोट होगा या तीन कोट होगा, इसलिए मैं डबल कोट के बारे में आपको बता रहा हूं। सिंगल कोट की आप बात करेंगे तो अराउंड 200 स्क्वायर फुट कवर करेगा, बट वो नो यूज, किसी भी काम का नहीं है, क्योंकि सिंगल कोट के अंदर किसी भी पेंट हो, वाटर बेस हो, ऑयल बेस हो, उसमें मजबूती नहीं आती है। आपके प्रोडक्ट की लाइफ, आपकी चीज़ की लाइफ कम रह जाएगी अगर आप सिंगल कोट यूज़ करेंगे, इसलिए आपको डबल कोट ही लगाना है। और अगर कोई आप कलर बदल रहे हैं या किसी हार्ड सरफेस पे कर रहे हैं जिसको यूसेज बहुत ज़्यादा है, तो उसके लिए मैं प्रेफर करूंगा आपको ट्रिपल कोट। और जब बात करूं मैं इसकी शीन की, तो ये आता है सॉफ्ट शीन फिनिश। अब मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगा कि नॉर्मल वाटर बेस्ड सैटिन में और ENAMEL paint वाले सैटिन में क्या फ़र्क होता है। जो टर्पेंटाइन बेस्ड या ऑयल बेस्ड होता है उसके अंदर ज़रा सी चमक फिर भी रह जाती है। मैं ये नहीं कह सकता कि वो बिल्कुल सैटिन हो जाता है या बिल्कुल डल हो जाता है। जो वाटर बेस्ड सैटिन होता है ये बिल्कुल ही डल हो जाता है, इसमें चमक देखनी थोड़ी मुश्किल हो जाती है। ये उन लोगों के लिए है, मैं प्रेफर करूंगा जो बिल्कुल डल पसंद करते हैं, जिनको चमक अच्छी नहीं लगती, जो बोलते हैं तड़कता भड़कता अच्छा नहीं लगता, वो बेस्ट सूट है, बेस्ट सूट करेगा उनको ये product water based satin, satin stay bright. अब मैं आपको थोड़ी सी बताता हूं प्राइमर की यूसेज। प्राइमर की यूसेज हमें कैसे करनी है। अगर आप इस प्रोडक्ट को यूज कर रहे हैं मेटल के ऊपर, लोहे पे यूज कर रहे हैं, तो आपको इसके पहले लगाना है रेड ऑक्साइड मेटल प्राइमर। कोई और प्राइमर मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आप लोहे पे यूज कर रहे हैं, लोहे पे जंग रोधक जो प्रॉपर प्राइमर आता है वो रेड ऑक्साइड प्राइमर ही आता है। उसके लगाने के बाद, उसके दो कोट लगाने के बाद इसके दो से तीन कोट आप लगाएं और आनंद लें सैटिन का, बिना चमक वाले पेंट का। अगर आप इसको यूज कर रहे हैं किसी लकड़ी पे, मतलब वुडन फर्नीचर हो गया, वुडन खिड़की हो गई, वुडन बेड हो गया, अगर आप उस पर यूज कर रहे हैं तो आपने यूज करना है उसमें ऑयल बेस्ड प्राइमर, तेल वाला प्राइमर यूज करना है आपने। एशियन, बर्जर, Dulux हर सारी सारी कंपनी बनाती है, कोई भी प्राइमर यूज कर सकते हैं। मैं स्पेशली नहीं बोल रहा कि आपको यही वाला प्राइमर ही लगाना है। और अगर आप इसको यूज कर रहे हैं इंटीरियर वॉल्स पे, अंदर की दीवारों पे अगर आप इसको यूज कर रहे हैं तो इंटीरियर प्राइमर आपने यूज करना है, वाटर बेस्ड प्राइमर यूज करना है इसके लिए, इसकी अच्छी लाइफ के लिए और अपनी दीवारों को सैटिन करने के लिए। बात करें इसके पैसों की तो ये अराउंड आता है 300 से 400 रुपये लीटर।
थोड़ा सा कॉस्टली आपको लग सकता है, बट एक बार आप कराने के बाद भूल जाएं, क्योंकि इसकी ड्यूरेबिलिटी अनमैच्ड है, बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है, आप एक बार यूज़ करें। सो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपने फैमिली का ध्यान रखें, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें, उपसी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.